हेलो स्टूडेंट्स, मेरा नाम विनीत पांडे और आप देख रहे हैं 2Pi classes. और बच्चों क्लास सिक्स मैथमेटिक्स में चैप्टर नंबर टू whole numbers में इस वीडियो में हम क्या सॉल्व करने वाले हैं, ये वाला ट्राई दीज. इसको अच्छी तरीके से बच्चों देख लीजिए। ये वाला जो ट्राई दीज है इसको हम सॉल्व करेंगे। तो बच्चों पुरानी बुक्स में ये आपको कहाँ मिल जाएगा, ओल्ड बुक्स में पेज नंबर 29 अगर आपके पास ओल्ड बुक है, और न्यू बुक में पेज नंबर 20 पे आपको मिल जाएगा। बट इसको स्टार्ट करने से पहले बहुत सारे पेरेंट्स भी इस वीडियो को देखते होंगे और बच्चे को अपने घर पे ही यहाँ से हेल्प लेके पढ़ाते हो आप। तो आप ना किसी भी प्लेलिस्ट को पार्ट वन से फॉलो किया करिए। NCERT की एक एक लाइन मैंने बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करी हुई है, और अगर इस तरीके से आप बच्चे को एक्सप्लेन करेंगे या कोई स्टूडेंट अगर सीख रहा है इस तरीके से सीखेगा तो क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जामिनेशन में जाते जाते आपके कॉन्सेप्ट्स बहुत अच्छे हो जाएंगे और आप क्लास टेंथ के बोर्ड एग्जामिनेशन में बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए आइए स्टूडेंट्स, because NCERT में बीच बीच में बहुत इंपॉर्टेंट बातें दी रहती हैं। इस ट्राई दीज को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं, ध्यान दें स्टूडेंट्स। हमने पढ़ा हुआ है लास्ट क्लासेस में क्या कि नेचुरल नंबर्स का जो सेट होता है, है ना, set of natural numbers, natural number का जो सेट होता है उसमें क्या क्या आता है, वन से स्टार्ट होता है। तो one two three four five six and so on to, ठीक है, इस तरीके से और भी नंबर चलते चले जाएंगे, ठीक। तो नेचुरल नंबर के सेट ये होते हैं, ठीक। अब सुनिए, नेचुरल नंबर में के सेट में वन का प्रीडिसेसर कोई नहीं होता है, पढ़ाया था आपको। वन का प्रीडिसेसर कौन से सेट में, नेचुरल नंबर के सेट में कोई नहीं होता है, मतलब वन के पहले कोई नंबर नहीं आता है, ठीक। और क्या पढ़ाया था, one is the smallest natural number, one smallest natural number है, और लार्जेस्ट नेचुरल नंबर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि लार्जेस्ट में तो आप कहां तक जाओगे आपको नहीं पता, क्योंकि जहां तक भी आप जिसको भी आप लार्जेस्ट बोल रहे हो उसमें वन ऐड करोगे तो नेक्स्ट वाला आ जाएगा, यानी कि उसका सक्सेसर आ जाएगा। तो इसलिए स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर वन और नेचुरल नंबर के सेट में वन का प्रीडेसेसर पॉसिबल नहीं है और लार्जेस्ट नेचुरल नंबर पॉसिबल नहीं है। अब सुनिए, अब हमने क्या किया, हमने Whole नंबर का सेट बनाया। क्या बनाया, Whole नंबर का सेट बनाया। क्यों बनाया उसका रीजन समझिए। आपने Whole नंबर के सेट क्यों बनाए, मैथमेटिक्स में Whole नंबर के सेट क्यों बनाए, क्योंकि ध्यान से जरा चेक करो, जब आप काउंटिंग नंबर लेते थे, यानी कि जब आप Whole नंबर लेते थे तो वन का प्रीडिसेसर कुछ नहीं आ रहा था, लेकिन अगर हम वन में से वन माइनस करें तो जीरो आता है। जीरो नेचुरल नंबर के सेट में है नहीं, तो हमने एक नया सेट बनाया Whole नंबर, जिससे कि उसमें जीरो भी आ जाए। मतलब इस नेचुरल नंबर के सेट में अगर जीरो इंक्लूड कर दिया जाए तो जो सेट बनता है, तो जो सेट बनता है उसको हम क्या बोलते हैं, Whole नंबर का सेट बोलते हैं। फिर से सुनिए, ये तो नेचुरल नंबर का सेट है, इसमें अगर जीरो भी अगर हम इंक्लूड कर दें, ठीक, तो Whole नंबर का सेट बन जाएगा। अब यही चीज आपको NCERT में याद करनी है, यहां पे याद करना है आपको, निशान लगाइए अपनी बुक में।
यहां पे निशान लगाइए, ये देखिए कह रहा the natural number along with, यहां पे लिखा हुआ है इसी ट्राई दीस के पास, ठीक है ना, इसको आपको याद करना है, तो ध्यान दें क्या लिखा हुआ है। आइए देखते हैं बच्चों, लिखा हुआ है the natural number along with zero, मतलब अगर हम नेचुरल नंबर्स के साथ जीरो भी ले लें, the natural numbers along with zero, मतलब नेचुरल नंबर जितने भी थे उसमें अगर हम जीरो और इंक्लूड कर दें, अलॉन्ग विद जीरो का मतलब जीरो भी अगर ले लो, तो जो सेट बनता है, तो जो सेट बनता है, इस सेट को हम क्या बोलते हैं, इस सेट को हम क्या बोलते हैं, ठीक है, form the collection. Form the collection का मतलब एक कलेक्शन बन जाता है, एक सेट बन जाता है, और किसका सेट बनता है, Whole number. पढ़ लीजिए इसको दो तीन बार। The natural number along with the zero, यानी कि नेचुरल नंबर में अगर जीरो भी डाल दिया जाए, जीरो भी इंक्लूड कर दिया जाए, तो जो सेट बन के आता है इस सेट को Whole Number बोला जाता है। अब, अब अगर मैं आपको Whole Number के सेट में वन का प्रीडिसेसर पूछूं तो जीरो आ जाएगा, ठीक, समझ गए। वन का प्रीडिसेसर नेचुरल नंबर के सेट में पॉसिबल नहीं है, लेकिन Whole Number के सेट में वन का प्रीडिसेसर क्या होता है, जीरो। और स्मॉलेस्ट Whole Number क्या होता है आपका, जीरो। और लार्जेस्ट Whole Number पॉसिबल नहीं है, क्योंकि बड़े से बड़ा Whole Number आप जिसको सोच रहे हो उसका भी तो सक्सेसर होगा, यानी कि उसके नेक्स्ट में भी तो कोई नंबर आएगा जो वन ऐड करके आएगा, है ना। तो ये चीज है। I think अब आपको मेरी बात समझ में आ गई होंगी। अब आइए जरा बच्चों फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। Are all natural number also whole number? सुनिए ध्यान से, इसको पढ़िए जरा ध्यान से। आर ऑल नेचुरल नंबर, क्या सभी natural number are also whole number? क्या जितने भी नेचुरल नंबर हैं क्या वो Whole Number भी हैं? यस सर, चेक कर लीजिए, चेक कर लीजिए। ये जितने भी Whole Number आपको दिखाई, सॉरी, ये जितने भी नेचुरल नंबर आपको दिखाई पड़ रहे हैं वन टू थ्री फोर, सभी नेचुरल नंबर को लेके ही तो Whole Number का सेट बनाया गया है। बस Whole Number में हमने क्या किया, जीरो और हमने क्या करा, ले लिया, ठीक। तो ध्यान से जरा चेक करिएगा बच्चों, ये ब्लू कलर से, ये जीरो से लेके कहां तक, इन्फिनिटी तक, ये Whole Number का सेट है। ठीक है, Whole Number का सेट है। और इसी Whole Number के सेट में, इसी Whole Number के सेट में ये देखिए नेचुरल नंबर भी तो आ रहे हैं। तो ऑल द नेचुरल नंबर, कोई भी नेचुरल नंबर अगर आप ले लो, आप वन ले लो, वो Whole Number है। भाई नेचुरल नंबर से आपने वन लिया, नेचुरल नंबर आपने वन लिया तो वो Whole Number भी तो है। यानी कि नेचुरल नंबर कोई भी हो वो आपका Whole Number के सेट में आता ही आता है। कोई भी नेचुरल नंबर लो, टू लो तो Whole Number में आएगा, फाइव लो नेचुरल नंबर में तो वो Whole Number के सेट में आएगा। यानी कि ऑल द नेचुरल नंबर्स, जितने भी नेचुरल नंबर हैं वो Whole Number होते ही होते हैं, ठीक है ना। तो are all the natural numbers are also whole number, तो आंसर इज यस। इसका आंसर क्या हो गया, यस हो गया। पढ़ लीजिए पार्ट वन का स्क्रीनशॉट ले लीजिए। Are all the natural number also whole number, answer is yes. All the natural number are also whole number. और समझा मैंने आपको दिया, जितने भी नेचुरल नंबर लोगे वो पक्का Whole Number तो होंगे ही होंगे, ठीक।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, फिर question number two, are all the whole numbers also natural number. सुनिए ध्यान से, जब उसने ऑल होल नंबर बोल दिया, अब ऑल में तो सब कुछ आ गया, ऑल में तो सब कुछ आ गया, यानी कि जीरो भी आ गया, जीरो की भी बात कर रहा है, ऑल होल नंबर्स में जीरो वन टू थ्री फोर सबकी बात कर रहा है, तो क्या सभी होल नंबर नेचुरल नंबर है? नहीं, जीरो जीरो नेचुरल नंबर थोड़ी ना है। सुन लो, जीरो होल नंबर तो है लेकिन जीरो नेचुरल नंबर नहीं है। जीरो को छोड़कर, जीरो को छोड़कर जितने भी होल नंबर हैं वो नेचुरल नंबर है। लेकिन जब आप ऑल होल नंबर ले रहे हो, जब आप क्या ले रहे हो, ऑल, जब आप ऑल होल नंबर ले रहे हो, जब आप ऑल, ऑल होल नंबर ले रहे हो, होल नंबर, सभी होल नंबर लोगे तो all whole numbers are not natural number, क्योंकि ऑल बोल दिया तो सब लोग आ गए, सब लोग में जीरो भी तो आ गया, तो जीरो तो होल नंबर है, नेचुरल नंबर नहीं है, ठीक है। तो are all whole numbers are natural number, answer is no, no. और आंसर कैसे लिखेंगे ये देखिए, no all whole numbers are not natural number. Reason, ये रीजन लिखा हुआ है, ठीक है, reason because zero is a whole number but it is not a natural number, ठीक, जीरो होल नंबर तो है लेकिन जीरो नेचुरल नंबर नहीं है, ठीक, समझ गए होगे। अब इसके बाद आइए देखते हैं पार्ट थ्री। ये आपको समझ में आया ना, इसको फिर से देखिएगा, वीडियो नहीं समझ में आ रहा है तो। कह रहा which is the greatest whole number. हाँ भाई, सबसे बड़ा होल नंबर कौन सा है, which is the greatest whole number. अब सुनिए, मैंने आपको बताया है पहले की क्लासेस में भी, फिर बता रहा हूं, ध्यान दें बच्चे, ना तो ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर पॉसिबल है और ना ही ग्रेटेस्ट होल नंबर पॉसिबल है। क्यों? क्योंकि जिसको आप ग्रेटेस्ट बोल रहे हो, जिसको आप सबसे बड़ा नंबर बोल रहे हो, उसका भी तो सक्सेसर होगा। सक्सेसर कैसे मिलता था? वन ऐड करके। तो भाई जो भी नंबर सबसे बड़ा होगा उसमें वन ऐड करोगे तो उसके नेक्स्ट वाला मिल जाएगा, और नेक्स्ट वाला उससे भी बड़ा होगा। फिर जब नेक्स्ट वाला मिलेगा तो उसमें भी वन ऐड करोगे तो उसके नेक्स्ट वाला मिल जाएगा, फिर उसमें भी वन ऐड करोगे तो नेक्स्ट वाला मिलेगा। ऐसे करके कभी भी आप बड़े से बड़े नंबर पे पहुंच ही नहीं पाओगे। तो इसलिए उसने बोला कि क्या कोई ग्रेटेस्ट नंबर होता है? अब चाहे ग्रेटेस्ट होल नंबर बोल दे या ग्रेटेस्ट नेचुरल नंबर बोल दे, ठीक है, तो जवाब है नहीं, कोई भी ग्रेटेस्ट नंबर पॉसिबल, मतलब ग्रेटेस्ट नंबर कभी नहीं निकाला जा सकता है, ठीक है। ग्रेटेस्ट मतलब सबसे बड़ा। तो इस ब्रह्मांड में क्या सबसे बड़े नंबर के बारे में सोचा जा सकता है? नहीं। Since every whole number has a successor, हमने क्या बताया, हर एक नंबर, हर एक होल नंबर का सक्सेसर होता है। जैसे कि यहां पे देखिए, जैसे कि यहां पे देखिए स्टूडेंट्स, अब ऐसे इसको चलने दो भाई, जीरो का सक्सेसर वन, ये होल नंबर का सेट है ना, ये क्या है, होल नंबर का सेट है, होल नंबर्स का सेट है। तो जीरो का सक्सेसर वन और वन का सक्सेसर टू और टू का सक्सेसर थ्री, थ्री का फोर, तो ऐसे करते करते जो जिसके बारे में आप सोच रहे हो सबसे बड़ा होगा यार, उसके नेक्स्ट में भी तो कोई आता होगा, तो नेक्स्ट वाला उससे भी बड़ा हो जाएगा। तो इसलिए ग्रेटेस्ट नंबर पॉसिबल नहीं है। तो हमने रीजन क्या लिखा, हमने रीजन लिखा सिंस एवरी, ये रीजन है, ये रीजन है, रीजन, ठीक। Every whole number has a successor, हर एक Whole Number का एक सक्सेसर होता है, इसलिए there is no greatest whole number, इसलिए कोई भी ग्रेटेस्ट Whole Number पॉसिबल नहीं है। और यही बात NCERT में मैंने आपको यहां पढ़ाई थी, अगर आपको याद हो थ्योरी, जब मैं थ्योरी पढ़ा रहा था, अगर आपने पीछे का देखा होगा तो यहां पर देखिए NCERT क्या कहता था, ये सारे एग्जाम्पल्स मैंने जब लिए थे आपके सामने बच्चों, तो यहां NCERT ने क्या बोला था, it is now perhaps obvious that there is no largest number, इसलिए इस दुनिया में कोई भी लार्जेस्ट नंबर पॉसिबल नहीं है, उसने बोला था, क्योंकि नंबर तो कितने भी बड़े हो सकते हैं ना, और बड़े से बड़ा नंबर सोचा तो उसका भी सक्सेसर होगा। तो आई थिंक आपको मेरी बात समझ में आई होगी। नाउ स्टूडेंट्स, अब अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, ऑल द बेस्ट।